जो हम पढ़ रहे हैं आओ करें और सीखें जो कि कक्षा 6-8 के लिए हिंदी की वरकबूख है और इसमें हम करेंगे आज अब्भ्यास 28 और 29 इसके पहले की अब्भ्यास हम कर चुके हैं यदि आपने नहीं देखा हो तो चैनल की प्लैलेस्ट पर जाकर देख सकते हो और इसी त इसी प्रकार अगला जो चीत्र है यह क्या है रेल तो यहां जो शब्द दे रखें यह क्या है रेल उसमें जहाँ पर रेल लिखा होगा, उससे हम मिला देंगे. तो सबसे पहला शब्द दे रखा, तेल, फिर है खेल, और फिर है रेल. तो इस रेल की चित्रों को हम रेल से मिला देंगे. इसके बाद जो अगला चित्रों दे रखा, वह है लाल्टेन. तो यहाँ पर इन शब्दों में से जहाँ लाल्टेन लिखा होगा, हमें उसको मिलाना है. तो सबसे पहले ही यहाँ पर लिखा है लाल्टेन, मेहमान, करेला. करेला तो यहाँ पे लालटेन का चित्र है इसलिए हम इस चित्र को जहाँ लालटेन लिखा उससे मिला देंगे तो हम लालटेन की चित्र को लालटेन लिखा उससे मिला देंगे इसके बाद अगला जो चित्र है वो क्या है? बेल तो यहाँ जो शब्द दे रखें वो क्या है सेर, चेन, बेल तो हम बेल के चित्र को बेल से मिला देंगे इसके बाद अगला जो चित्र दे रखा है वह है पेर पेर है और यहाँ जो शब्द दे रखें वो क्या है बेर, पेर, खेर तो हम पेर के चित्र को किस से मिलाएंगे पेर से तो पेर लिखा है यहाँ पर तो हम इस चित्र को इससे मिला देंगे तो इस प्रकार हमने इन चित्र को शब्दों से मिला दिया है जिस चित्र का चित्र दे रखा था उससे हमने उससे मिला दिया तो ये बेल का चित्र था बेल से मिला दिया पेल का चित्र था पेर से मिला दिया इसी प्रकार आगे जो निर्देश दे रखे हैं वो है चोखाने में एक ही मात्रा के कुछ शब्द दिये गए हैं जिनमें से गोले में दिये चित्र को पहचान कर सही शब्दों को लिखो, तो चोखाने में एकी मात्रा के कुछ शब्द दिये गए हैं, तो ये चोखाना है, इसमें एकी मात्रा के शब्द दे रखे हैं, जिनमें से गोले में दिये चित्र को पहचान कर सही शब्दों को लिख तो सबसे पहला चित्र है बेल, ठीक है बेल, तो यहाँ पर क्या लिखा उपर, हमारे पास उपर लिखा हुआ पेशा, खपरेल, बेल, पेर, थेला, तो यहाँ पर बेल का चित्र है, इसलिए हम यहाँ लिख देंगे बेल, बेल, उसके बाद दूसरा जो चित्र है यह है पेर, तो हम यहां लिख देंगे पेर फिर तीसरा चित्र है यहां क्या है पेसा तो हम यहां लिख देंगे इसके नीचे पेसा उसके बाद अगला जो चित्र है वह क्या है थेला तो यहां लिखा है थेला तो हम यहां पे भी लिख देंगे थेला उसके बाद अगला जो चित्र है वो क्या है? खपरेल खपरेल तो हम यहां लिख देंगे खपरेल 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 तो इस प्रकारी अभ्यास 26 पूरा हो चुका है इसके बाद हम करेंगे अभ्यास 29 तो अभ्यास 29 को भी हम शुरुवात में सबसे पहले हैं दिनांक को लिखेंगे जिस भी दिनांक को आप अभ्यास करोगे यह वह दिनांक आपको लिखनी है उसके बाद हमें निर्देश दे रखा है पढ़ो, बोलो और लिखो तो हमें यह पढ़ना है, फिर बोलना है और फिर लिखना है, यहाँ पर इन दो जगे दे रखी है यहाँ पर लाइन की जिए, इसलिए हमें इन दोनों ही जगे पर यहाँ लिखना है तो यह चित्र किसका है? ए एनक का यहाँ ए लिखा हुआ है यहाँ पे भी ए है अब यहाँ दो लाइने दे रखी तो यहाँ पर भी हमें ए लिखना है तो ए लिख देंगे हम ए एनक का इसके बाद जो अगला चित्र है ए एडी का यहाँ पे भी है ए एडी का तो हम यहाँ लिख देंगे इसके बाद अगला जो चित्र है ओ, ओ खलीका, तो ये ओ है, ओ, तो हम यहाँ पे फिर से लिख देंगे, ओ, ओ, ओ खलीका, ओ, ठीके, अगला जो चित्र है, अउ, ओ रत का, तो यहाँ ओ रत का चित्र है, यहाँ पे ओ लिखा है, तो हम यहाँ पे भी लिख देंगे, अउ, ओ औरत का, ठीके, उसके बाद अगला चित्र है अम, अगला चित्र है अंगूर, अम, ठीके, यहां शब्द कुन सा दे रखा अम, अम से अंगूर, अंग से अंगूर, यहां पे अम, तो हम यहां पे लिख देंगे अंग, और यहां पे भी अंग, अंगूर का, इसके बाद अह, अह, ठीके अह लिख रखा है अह, तो हम यहां लिख देंगे अह, ठीके अह का कोई चित्र नहीं होता है, इसलिए यहां पर इसा बना रखा अह, और यहां पर भी हम लिख देंगे अह, तो इस प्रकारे अभ्यास 29 भी पूरा हो चुका है, और इसी प्रकार के और वीडियो दे ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए